दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए bihar के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप bihar के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर, bihar में 7 फरवरी से स्कूल खोलने की तैयारी, फिर से गुलजार होंगे कैंपस। जी हां, bihar में कोरोना की तीसरी लहर कमजोर पड़ती दिख रही है, जिसे देखते हुए सुबह में 7 फरवरी से स्कूल और कॉलेज खोले जा सकते हैं। इस संबंध में शिक्षा विभाग ने राज्य सरकार को अवगत करा दिया है। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा है कि आपदा प्रबंधन समूह जोखिम का आकलन करने के बाद अंतिम फैसला लेगा। उन्होंने बताया कि राज्य में कोरोना संक्रमण की स्थिति अभी नियंत्रण में है, जिसे देखते हुए हम स्कूल खोलने के पक्ष में हैं, क्योंकि स्कूल के बंद होने के कारण बच्चों की पढ़ाई को बहुत नुकसान हो चुका है। आपको बता दें कि देश भर में कोविड 19 मामलों में राहत को देखते हुए कई राज्यों में स्कूल फिर से खोले जा रहे हैं। वहीं कई राज्य अभी भी स्कूल कॉलेज खोलने के पक्ष में नहीं है। अगली बड़ी खबर, bihar बोर्ड इंटर परीक्षा 2022 एग्जाम आज से, घर से निकलने से पहले छात्र जरूर पढ़ ले ये 20 नियम। जी हाँ, bihar बोर्ड इंटर परीक्षा 2022 आज से शुरू होने जा रही है। इंटर परीक्षा के लिए राज्य भर में चौदह सौ इकहत्तर परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इंटरमीडिएट की वार्षिक परीक्षा 1 से 14 फरवरी तक आयोजित होगी। इसमें 13 लाख से अधिक परीक्षार्थी शामिल होंगे। परीक्षा दो शिफ्ट यानी सुबह साढ़े नौ बजे से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक होगी और दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट से शाम पाँच बजे तक आयोजित की जाएगी। छात्रों को परीक्षा हॉल में प्रवेश परीक्षा शुरू होने के 10 मिनट पहले तक ही मिलेगा। पहली पाली के लिए नौ बजकर बीस मिनट और दूसरी पाली के लिए एक बजकर पैंतीस मिनट तक प्रवेश मिलेगा। परीक्षा हॉल में प्रवेश से पहले दो बार परीक्षार्थियों की जांच की जाएगी। परीक्षा के लिए जारी की गई गाइडलाइन के बारे में बात करें तो परीक्षाओं में छात्र अब जूता मोजा पहनकर परीक्षा दे सकते हैं। प्रवेश पत्र में त्रुटि होने पर Aadhaar card, voter card, driving licence, PAN card, passport या बैंक पासबुक से प्रवेश मिलेगा। परीक्षा हॉल में दूसरे परीक्षार्थियों से बातचीत किया तो निष्कासित होंगे। परीक्षा के दौरान अतिरिक्त उत्तर पुस्तिका नहीं मिलेगी। ओएमआर पर व्हाइटनर, इरेजर, नाखून ब्लेड आदि का इस्तेमाल करने पर ओएमआर रद्द हो जाएगा। परीक्षा शुरू होने के एक घंटे तक बाहर जाने की अनुमति नहीं होगी। इसके अलावा उत्तर पुस्तिका के पहले पन्ने के बाईं तरफ केवल विषय का नाम और उत्तर देने का माध्यम छात्रों द्वारा भरा जाएगा और इसके अलावा मास्क लगाकर ही परीक्षा केंद्र पर प्रवेश मिलेगा।
अगली बड़ी खबर, bihar में जारी है शीतलहर। तीन फरवरी को पटना सहित कई जिलों में बारिश के आसार। जी हाँ, bihar सर्द पछुआ हवा की रफ्तार में हुई कमी और धूप निकलने से ठंड से कुछ राहत मिली है। मौसम में हुए बदलाव से राज्य के न्यूनतम व अधिकतम पारा में कुछ इजाफा हुआ है। वहीं पूर्वानुमान के अनुसार दो फरवरी तक सूबे में मौसम शुष्क रहेगा। न्यूनतम पारा में बढ़ोतरी होगी और हवा की रफ्तार में कमी होने की संभावना है। एक बार फिर पश्चिमी विक्षोभ के दस्तक देने की संभावनाओं को देखते हुए मौसम विभाग ने तीन फरवरी को पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद, बक्सर, आरा, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सारण, सिवान व गोपालगंज के अलग अलग स्थानों पर हल्की बारिश व मेघ गर्जन और बिजली चमकने को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। अगली बड़ी खबर, एक साल बाद bihar में बनी दूसरी रेलवे सुरंग 903 फीट है लंबाई। जी हाँ, एक साल बाद bihar को दूसरा रेलवे टनल मिल गया है। मुंगेर ज़िले में रतनपुर जमालपुर के बीच नई रेल सुरंग का काम पूरा होने के बाद 29 जनवरी से ट्रेनों का परिचालन शुरू हो गया है। दो साल में बने इस सुरंग पर कुल 45 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। नई सुरंग का निर्माण अक्टूबर 2019 से शुरू हुआ था। इस रोड से 24 घंटे में करीब 100 ट्रेनें गुजरती है और डबल टनल की वजह से ट्रेनों को इसे पार करने के लिए इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य की पहली सुरंग भी जमालपुर में है, जिसका निर्माण अठारह सौ इकसठ में ईस्ट इंडियन रेलवे कंपनी ने कराया था। अगली बड़ी खबर, एयरपोर्ट की तरह होंगे bihar के रेलवे स्टेशन। पटना, गया और मुजफ्फरपुर सहित उनहत्तर जंक्शन का होगा विकास। शॉपिंग मॉल से लेकर वेटिंग रूम तक होंगे वीआईपी। जी हाँ, कोरोना की तीसरी लहर के बीच पटना जंक्शन समेत पूर्व मध्य रेलवे के उनहत्तर रेलवे स्टेशनों को एयरपोर्ट स्टैंडर्ड के अनुरूप डेवलप करने की तैयारी शुरू हो गई है। योजना के अनुसार डेवलपमेंट का काम 2023 तक पूरा करने का लक्ष्य है। रेलवे स्टेशनों को डेवलप करने की सारी कवायद 2003 में ही सेमी हाई स्पीड और प्राइवेट ट्रेनों के परिचालन को लेकर चल रही है। अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के रानी कमलापति रेलवे स्टेशन को डेवलप किया गया है। पूर्व मध्य रेल में गया में डेवलपमेंट का काम चल रहा है। वहीं पटना जंक्शन पर एग्जीक्यूटिव लाउंज का काम चल रहा है। साथ ही वेटिंग रूम और डॉर्मेट्री का नए सिरे से डेवलप किया गया है। अगली बड़ी खबर, महिला टीकाकरण में bihar देश में पाँचवें स्थान पर, किशोरों के वैक्सीनेशन में दूसरे नंबर पर। जी हाँ, कोरोना वैक्सीनेशन में bihar की महिलाओं ने बड़ी उपलब्धि हासिल की है। राज्य में महिलाओं ने टीकाकरण में पुरुषों को पीछे छोड़ दिया है।
उत्तर भारत में ये उपलब्धि हासिल करने वाला bihar पहला राज्य बन गया है। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार bihar से पहले देश के चार राज्यों ने सर्वाधिक तेजी से महिलाओं का टीकाकरण किया। इन राज्यों में पहले पायदान पर केरल है, दूसरे में आंध्र प्रदेश, तीसरे में पुडुचेरी और चौथे में तमिलनाडु शामिल है। वहीं पांचवें स्थान पर bihar का स्थान है। साथ ही कोरोना टीकाकरण अभियान के तहत 15 से 18 वर्ष के किशोरों के टीकाकरण में bihar देश में दूसरे स्थान पर है। बड़ी खबर, bihar में बिजली का ऐसा कनेक्शन लेना पहले से महंगा, कंपनियों ने तेईस फीसदी तक बढ़ाया चार्ज। जी हाँ, bihar में बिजली का कनेक्शन लेना अब पहले से ज्यादा महंगा हो गया है। बिजली कंपनियों ने सीजन कनेक्शन चार्ज में पाँच से तेईस फीसदी तक का इजाफा करने का फैसला किया है। बिजली कंपनियों की तरफ से bihar विद्युत विनियामक आयोग को इस बाबत एक प्रस्ताव भेज दिया गया है। आयोग की मंजूरी मिलने के बाद ही अप्रैल महीने से बढ़ी हुई दरें लागू हो जाएगी। बिजली कंपनियों की तरफ से दिए गए प्रस्ताव के मुताबिक सीजनल कनेक्शन कम से कम तीन महीने और अधिकतम एक साल से कम अवधि के लिए दिए जा पाएंगे। बड़ी खबर, तेजस्वी को कांग्रेस का जवाब, सभी 24 सीटों पर पार्टी उतारेगी उम्मीदवार। जी हां, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी प्रसाद यादव के बयान के बाद अब कांग्रेस ने भी स्थानीय निकाय कोटे से होने वाले सभी 24 सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी शुरू कर दी है। पार्टी ने वैसे उम्मीदवारों को वापस बुलाना शुरू कर दिया है जहां से वह सहयोगी दलों के लिए मदद करना चाह रही थी। अकेले चुनाव लड़ने के लिए प्रदेश नेतृत्व को आला कमान के निर्देश का इंतजार है। कांग्रेस विधायक दल के नेता अजित शर्मा ने कहा कि फरवरी मार्च में होने जा रहे bihar विधान परिषद के सभी 24 स्थानीय निकायों की सीटों पर कांग्रेस अपने उम्मीदवार उतारेगी। अगली बड़ी खबर, bihar में पिछले 24 घंटे में मिले 748 नए कोरोना मरीज, पटना में 109 नए मामले। जी हां, bihar में कोरोना संक्रमण के नए मामलों में कमी आई है। कोरोना के नए मामले bihar में हजार से नीचे आ गया है। bihar के लिए यह राहत भरी खबर है। bihar में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 748 नए मामले सामने आए हैं। वहीं आपको बता दें कि bihar में एक्टिव केस की संख्या पाँच हजार इक्यासी हो गई है। पिछले 24 घंटे में bihar में एक लाख एक हजार नौ सौ सत्रह लोगों की कोरोना जांच हुई है, जिसमें 748 नए मामले सामने आए हैं। वहीं पटना में पैंतालीस सौ इक्यासी लोगों की कोरोना जांच में 109 नए केसेस सामने आए हैं। बड़ी खबर, bihar में खान सर सहित छह शिक्षकों की मुश्किलें बढ़ेगी, पुलिस बोली थाने नहीं आए तो होगी ये कार्रवाई। जी हाँ, रेलवे भर्ती बोर्ड की एनटीपीसी परीक्षा के परिणाम पर छात्रों के विरोध प्रदर्शन को लेकर केस दर्ज होने के बाद भूमिगत चल रहे खान सर सहित छह शिक्षकों की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। पुलिस ने चेतावनी दी है कि यदि सभी शिक्षक थाने आकर नोटिस नहीं लेते हैं तो उनके घरों पर नोटिस चस्पा किया जाएगा। कोचिंग संचालकों के साथ बैठक में पटना के एसएसपी डॉक्टर मानवजीत सिंह ढिल्लों ने कहा था कि आरोपित कोचिंग संचालकों को अपना पक्ष रखने का मौका दिया जाएगा।
बड़ी खबर, bihar के छात्रों के लिए खुशखबरी, मार्च में bihar के इस विभाग में होगी बम्पर बहाली, गृह विभाग ने दे दी है मंजूरी। जी हाँ, bihar में बहुत जल्द नौ निदेशक, दस उप निदेशक, उनतीस सहायक निदेशक, अंठावन वरीय वैज्ञानिक सहायक, दस उच्च वर्गीय लिपिक, बीस निम्न वर्गीय लिपिक, अठारह चालक, उन्नीस प्रयोगशाला वाहक और इकतीस विसरा या कार्यालय परिचारी के पद पर बहाली होने वाली है। इसको लेकर सरकार की ओर से जल्द विज्ञापन निकाले जाएंगे। दो सौ अठारह पद सृजित किए गए हैं। इन पदों की स्वीकृति गृह विभाग के स्तर से मिल गई है। बड़ी खबर, जेडीयू के स्टार प्रचारकों की सूची में नीतीश आरसीपी का जुड़ा नाम, यूपी चुनाव के लिए नई लिस्ट भी जारी। जी हां, उत्तर प्रदेश में हो रहे विधानसभा चुनाव में जेडीयू के किसी उम्मीदवार के जीतने की संभावना कम से कम सियासी जानकारों को दूर दूर तक नजर नहीं आ रही है। लेकिन यूपी में जेडीयू के स्टार प्रचारक कौन बनेंगे, इस पर पार्टी के अंदर दिलचस्प घमासान जरूर छिड़ा हुआ है। पार्टी ने स्टार प्रचारकों की पहली सूची जारी की थी तो उसमें नीतीश कुमार और आरसीपी सिंह का नाम शामिल नहीं किया गया था। उसके बाद फजीहत हुई तो नई सूची जारी हुई। स्टार प्रचारकों की सूची में नीतीश कुमार और आरसीपी सिंह का नाम भी जोड़ा गया है। बड़ी खबर, bihar में एक से दो माह में देखने लगेगा शराबबंदी कानून में बदलाव, मंत्री ने खुद दी है जानकारी। जी हां, मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन मंत्री सुनील कुमार ने भी स्पष्ट कर दिया है कि शराबबंदी कानून में संशोधन पर काम चल रहा है, इसे कैसे और बेहतर बनाया जाए इस पर भी मंथन हो रहा है। फिलहाल नए प्रस्ताव को कानूनी रूप दिया जा रहा है। महीने दो महीने में इसके परिणाम सामने आएंगे। सोमवार को सचिवालय स्थित सभागार में प्रेस वार्ता के दौरान मंत्री ने कहा कि कोई भी कानून पत्थर की लकीर नहीं होता है, आवश्यक सुधार होते रहते हैं। स्पिरिट पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाए जाने को लेकर पूछे गए सवाल पर मंत्री ने कहा कि अभी सभी बिंदुओं पर विचार चल रहा है। बड़ी खबर, bihar में निर्माण सामग्री के बड़े दाम और महंगे होंगे मकान, जाने सीमेंट, गिट्टी, बालू व ईंट की कीमत। जी हाँ, bihar में भवन निर्माण सामग्रियों की कीमत फिर से बढ़ गई है। सीमेंट, स्टोन चिप और लोहे के साथ ही ईंट की कीमत भी बढ़ गई है। इससे मकानों की लागत में 10 प्रतिशत तक की वृद्धि का अनुमान है। आपको बता दें कि पहले सीमेंट तीन सौ साठ रुपये प्रति बोरा मिलते थे, अब तीन सौ अस्सी रुपये हो गया है। वहीं सड़सठ बासठ रुपये प्रति किलो थी, अब सत्तर रुपये प्रति किलो हो गया है। वहीं स्टोन चिप्स आठ हजार से साढ़े आठ हजार रुपये प्रति सौ सीएफटी हो गई है। ईंट की बात करें तो साढ़े चौदह हजार से पंद्रह हजार रुपये प्रति पंद्रह सौ ईंटें हो गई है। वहीं बालू के रेट में कोई वृद्धि नहीं की गई है। बड़ी खबर, bihar में यदि आपको मिल रहा है कम राशन तो इस नंबर पर तुरंत करें शिकायत। जी हाँ, राशन कार्ड ऐसा एक दस्तावेज है जिसके जरिए आपको सस्ते में राशन मिल जाता है, लेकिन अक्सर देखने को मिलता है कि राशन कार्ड धारकों को डीलर राशन देने में आनाकानी करते हैं। ऐसी स्थिति में आपके पास जो भी उतने में संतोष करने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं होता है। यदि डीलर से आप इस संबंध में कुछ पूछते हैं तो गोल मोल जवाब देकर वो आपको वापस कर देता है। यदि आप आपको डीलर कम राशन देता है तो इसकी तुरंत शिकायत कर सकते हैं। केंद्र सरकार की ओर से राज्य के हिसाब से हेल्पलाइन नंबर जारी कर दिया गया है। आप इन नंबर पर कॉल करके डीलर के खिलाफ अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। बिहार के लोग one eight double zero three four five six one nine four पर कॉल करके राशन कार्ड से जुड़े कोई भी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार में सात फरवरी से स्कूल और कॉलेज को खोले जाने चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।